प्रॉपर फैट नहीं, हेल्दी फैट्स का कॉन्सेप्ट किसी को भी नहीं है। तो अगर माँ की डाइट अच्छी नहीं है, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट और फैट नहीं होती। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं doctor Naila, consultant gynaecologist और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट, Gynae Solution के फोरम से। आ, आज हमने जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी है वो है कि बच्चे की जो ग्रोथ है वो माँ के पेट में अगर रुक जाए तो उसकी क्या वजूहात हो सकती हैं और किस तरह से उसको लेके चला जा सकता है। नॉर्मली देखा ये गया है कि बच्चे की जो ग्रोथ है वो अगर दूसरे या तीसरे महीने के अंदर रुक जाती है तो ज़्यादातर उसमें चांसेस ये होते हैं कि वो क्रोमोसोमली क्रोमोसोमल अबनॉर्मेलिटी हो, तो उसके अंदर बच्चे की ग्रोथ अल्लाह ताला की तरफ से ही रोक दी जाती है ताकि कि बॉडी को ये सिग्नल मिल जाता है इसका जेनेटिक मेकअप में कोई ख़राबी है, तो ग्रोथ रुक जाती है। इसके अलावा दूसरी बड़ी वजह क्या होती है, मैंने बार बार बताया है, एप्ला सिंड्रोम, थ्रोम्बोफिलियाज, यानी कि खून का गाढ़ा हो जाना। खून गाढ़ा हो जाता है, उसमें क्लॉट्स बनने लग जाते हैं। माँ की तरफ जो बच्चे का माँ बच्चे की तरफ जो माँ का खून होता है वो जाना कम हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता ग्रोथ रुक जाती है। लेकिन बाज़ औक़ात देखा ये क्या कि एंड पे जाके सातवें, आठवें या नौवें महीने के, जो कि बहुत ही क्रिटिकल मंथ्स होते हैं, इसमें बच्चे ने अपना वेट गेन करना होता है। मैक्सिमम जो बच्चा वेट गेन करता है वो इन्हीं आखिरी तीन महीनों में करता है। तो इनके अंदर बच्चा जो है वो प्रॉपरली वेट गेन नहीं कर पाता, जिसकी वजह से क्या होता है, डॉक्टर अक्सर आपको बताते हैं कि आपका बच्चा ग्रोथ रिटार्डेड है या जो है वो Bachy Ki Growth नहीं हो रही, वो वज़न अपना प्रॉपर से गेन नहीं कर रहा। तो आज हमने ये उस टॉपिक के ऊपर बात करनी है कि सातवें, आठवें या नौवें महीने के अंदर ग्रोथ के रुक जाने की क्या वजूहात होती हैं। तो सबसे पहली वजह जो देखें, ग्रोथ का जो रुक जाना है ना, उसमें एक ही फैक्टर है कि खुराक ठीक तरह से नहीं पहुंच रही बच्चे को। अब उसकी दो वजह हो सकती हैं, या तो जो माँ है उसकी डाइट ठीक नहीं है, उसकी खुराक ठीक नहीं है, उसके अंदर खून की कमी है, या डाइटरी डेफिशिएंसीज़ हैं। दूसरी वजह यह है कि जो चैनल्स बच्चे को खून प्रोवाइड कर रहे हैं उनके अंदर कोई रुकावट है। तो सबसे पहली तो बात यह है कि अगर माँ की ही डाइट ठीक नहीं है, बैलेंस नहीं है, बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन डेंस फूड नहीं खा रही है, तो उसके अंदर ज़्यादा चांसेस हैं कि ग्रोथ बच्चे की ख़राब हो जाएगी। अब अगर आप देखें वेस्ट के अंदर तो वहाँ पे न्यूट्रिशन को प्रॉपरली एक एज ए होल सब्जेक्ट लेके चला जाता है। लेकिन जब हम हमारे यहाँ देखते हैं तो हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा फोकस जिसके ऊपर है वो कार्बोहाइड्रेट है और फैट है। और फैट भी कौन सी? जो आम चर्बी है, डालडा घी यूज़ कर रहे हैं, प्रॉपर फैट नहीं, हेल्दी फैट्स का कॉन्सेप्ट किसी को भी नहीं है। तो अगर माँ की डाइट अच्छी नहीं है, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट और फैट नहीं होती, कार्बोहाइड्रेट फैट बहुत कम पोर्शन में बॉडी को रिक्वायर होती हैं। इसके अलावा प्रोटीन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर प्रेगनेंसी में चाहिए होती है। इसके अलावा जो मिनरल्स हैं वो बहुत ज़्यादा चाहिए होती हैं, आयरन बहुत ज़रूरी होता है, फॉलिक एसिड बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा जिंक, सेलेनियम, बहुत सारे मिनरल्स हैं जो कि बच्चे की ग्रोथ के लिए चाहिए हैं, क्योंकि उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स बन रहे हैं, सेल बन रहे हैं, जिसमें हर चीज़ चाहिए। फॉस्फेट, कैल्शियम बहुत बड़ी मिकदार में चाहिए होता है। इसी तरह से मल्टी विटामिन्स, जिसके अंदर बी कॉम्प्लेक्स की पूरी एक सीरीज़ है। इसके अलावा जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स हैं वो हैं। तो न्यूट्रिशन सिर्फ रोटी चावल का नाम नहीं है, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि न्यूट्रिशन के अंदर आती हैं। तो या तो माँ ही मेल नरिश्ड है, उसको प्रॉपर पता नहीं है कि क्या खाना चाहिए प्रेगनेंसी में, जो वो खा रही है वो गलत खा रही है, और या उसकी खुराक कम है, यानी फूड जो है, जो न्यूट्रिशन डेंस फूड है वो उसकी पहुंच तक ही नहीं है, या उसको प्रोवाइड ही नहीं की जा रही है। तो ये वजह हो सकती है बच्चे की ग्रोथ कम होने की। दूसरी वजह क्या है कि जो चैनल्स हैं, जो प्लेसेंटा है, उसके अंदर कोई ख़राबी है। वो किस सूरत में हो सकती है? फॉर एग्जांपल माँ का ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई है, और जब माँ का ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है, हाई होता है, तो चैनल्स के अंदर, नालियों के अंदर रेजिस्टेंस, रुकावट बहुत बढ़ जाती है, जिसकी वजह से खून का बहाव बड़े आराम से नहीं हो रहा होता। जिसकी वजह से देखा ये गया है कि जब ब्लड प्रेशर हाई होता है तो प्लेसेंटा सुकड़ जाता है और उसकी तरफ खून वो कम ले रहा होता है माँ से और फिर आगे बच्चे को कम दे रहा होता है। यानी कि या तो आपका ब्लड प्रेशर हाई रहा है और आपको पता ही नहीं है। दूसरा क्या हो सकता है कि शुगर, अगर आपकी शुगर बहुत ज़्यादा हाई है तो शुगर की वजह से भी क्या होता है, खून की नालियों के अंदर क्लॉट्स बन सकते हैं। उस सूरत में भी आपके बच्चे का वज़न या तो बहुत बढ़ सकता है या सुकड़ सकता है बच्चा। इसी तरह से एक बीमारी होती है एंटी फॉस्फोलिपिड सिंड्रोम या थ्रोम्बोफीलियाज। उसके अंदर कुदरती तौर पे आपके ब्लड के अंदर कुछ ऐसी खासियत मौजूद है कि वो गाढ़ा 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 और मज़ीद गाढ़ा हो सकता है। उस तरह के ब्लड का फ्लो एंड के महीनों में और भी कम हो जाता है यूट्रस की तरफ, जिसकी वजह से क्या होता है कि बच्चे को जो खून वो मीडियम है, जितना ज़्यादा जाएगा वो न्यूट्रिशन लेके ऑक्सीजन, मिनरल्स, विटामिन्स, मैक्रोज एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट सारा कुछ लेके वो जा रहा है। अगर ब्लड का बहाव ही कम बच्चे की तरफ हो रहा है तो इसका मतलब है कि जो खुराक की डिलीवरी है वो बच्चे की तरफ कम जा रही है। तो जैसे ही डॉक्टर आपको ये बताते हैं कि आपके बच्चे की ग्रोथ कम है, जो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो साथ ही वजह भी बता देते हैं कि भाई ये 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 वजह है। और वो उसमें हर दफ़ा ये नहीं होता कि माँ की डाइट ठीक नहीं है, और क्योंकि चले टेन ट्वेंटी थर्टी परसेंट लोगों में तो हम ये वजह सोच सकते हैं, लेकिन अगर आपके बच्चे की साथ साथ उसका पानी भी कम है उसके गिर्द और साथ साथ उसकी ग्रोथ भी कम है, तो फिर हमें ज़रा बड़े लेवल पे जाके देखने की ज़रूरत है कि क्या वजह हो सकती है। अगर आपका बच्चा ग्रोथ रिटार्डेड पैदा हो रहा है तो इन बच्चों के नर्सरी के अंदर बचने के इम्कानात बहुत कम होते हैं, क्योंकि इन बच्चों की उम्र पूरी होती है। ये पैदा नौ महीने में हो रहे हैं या इवन आठवें महीने में हो रहे हैं, तो इनका वज़न छठे महीने या सातवें महीने के बच्चे के बराबर है। उम्र इनकी अपने अज़ा मुकम्मल हो चुके हैं। अगर इनको अच्छी केयर दी जाए, डिलीवर होने के बाद इनको तीन से चार महीने बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाए, तो ये बच्चे बहुत अच्छे से अपना वेट गेन कर लेते हैं। इनके अंदर बीमारियों के मुकाबले में करने की जो कुव्वत मुदाफ़त है ये बाकी नॉर्मल हेल्थी बच्चे की निस्बत थोड़ी सी कम होती है, तो लिहाजा इनको केयर की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये इसके अंदर हमारी बात होगी कि माँ की न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज़, ब्लड प्रेशर का बहुत ज़्यादा रहना, हमल के अंदर शुगर का ज़्यादा रहना, थ्रोम्बोफीलियाज़ या एंटीफॉस्फोलिपिड सिंड्रोम या कोई ऐसी बीमारी जिसमें कि खून गाढ़ा हो रहा है और बच्चे की तरफ कम जा रहा है, तो इन सूरत हाल के अंदर आपके बच्चे की ग्रोथ मुतासर हो सकती है। एक दफ़ा अगर आपके बच्चे की ग्रोथ मुतासर हुई है तो अगली दफ़ा आपने डॉक्टर को ये बात बतानी है। अगर आपने डॉक्टर चेंज किया है तो उसको तो बतानी है, अगर नहीं किया तो उसको भी याद कराना है कि डॉक्टर साहब मेरे पिछले बच्चे के अंदर ये प्रॉब्लम हो गई थी, तो अब आप उसके मुताबिक ताकि वो आपका प्लान जनरेट कर सके और दोबारा आपको इस मुश्किल का सामना ना हो। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ आ गई होगी और पसंद भी आएगी। पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट जाके करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयरिंग तो इसको सदका जारिया समझ के करें, ताकि अगर आपके बच्चे के अंदर ये प्रॉब्लम है तो किसी और के अंदर भी ये हो सकती है, तो ज़रूर शेयर करें ताकि लोगों तक जो है वो ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे। तब तक के लिए मैं बनाती हूँ नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।